ये मोधी क्या है मोधी कोई चीज है क्या है तुम बताओ ना कि तुमको क्यों परिवार में कोई संतान नहीं हो तुमको हुआ बता तुम हिंदू भी नहीं है दोस्तों जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि आज बिहार की राजधानी में जन्विश्वास रैली का योजन हुआ था और इसमें बिहार के तमाम विपक्षी दल के नेता मौझूद रहे और देखा गया कि तेजस्वी यादव के साथ साथ जो अखिलेश यादव हैं वो भी मौझूद रहे और साथ में राहूल गांधी भी मंच पर नजर आया और इस दर्म्यान देखा गया कि तमाम नेताओं ने जिस तरह से प्रधान मंत्री नडंद मोधियों के अंदर सरकार पर हमला किया और एक जूटता दिखाया इससे ये बात साफ समझ में आ रही है कि जनता के साथ साथ देश की तमाम जो कहा सकता है कि अलग-अलग जो विचार धारा के लोग हैं और खास करके समाजवात के लोग हैं जो विपक्ची दल के नेता हैं वे लोग के अंदर सरकार को खार ठेकने की सोच रखते हैं और आज जो तस्वीरा सामने आई इन तस्वीरो तब आपको अंदाजा होगा कि लालू यादव एक बार फिर अपने पुराने ही स्टाइल में आ चुके हैं और देश की केंद्रिये सत्ता को उखार फेकने के लिए तयार है इस्रेहली में उन्होंने परिवारवाद की बात करते हुए ये बात बताई कि जिस तरह से प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी के बाल ना कटवाने पर भी कटाक्ष किया है देखे कि लालू यादव क्या कुछ कह रहे हैं यह मोदी कोई चीज़ा क्या है अग्या नरेंदर मोदी आज कल परिवार बात पर हमला कर रहा है अरो भाई तुम बताओ ना कि तुमको क्यों परिवार में कोई संतार नहीं हो तुमको हुआ बता ज्यादा संतार होने वाले लोगों को बोलता कि परिवार बात है परिवार के लिए लोग लग लग रहे है तुम्हारे पास परिवार नहीं है और तुम्हारे माता जी जब अर तुम हिंदू भी नहीं है तुम्हारे माता जी का जब दिवासान हो गया ता हर हिंदू अपने मा के सोक में केस दारी बनावाता दारी चलिवाता क्यों नहीं चलिवाया बताओ क्यों नहीं चलिवाया देश भर मैं नफरत पहला रहा हो देश भर मैं नफरत पहला रहा हो